आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखाएंगे कि बोर्ड एग्जाम की कॉपी कैसे चेक होती है, एग्जामिनर आपके कॉपी में क्या देखकर नंबर देते हैं और क्या देखकर नंबर कट कर लेते हैं, और कभी-कभी तो स्टूडेंट को फेल भी कर देते हैं। तो यहाँ पे हम आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखा रहे हैं कि एग्जामिनर कैसे आपकी कॉपी चेक करेंगे और क्या देखकर ज्यादा नंबर देंगे और क्या देखकर नंबर कट करेंगे। अगर आप लोग अपनी एग्जाम की कॉपी में पैसे रखते हैं तो आपको नंबर मिलते हैं या नहीं, अगर मिलते हैं तो कितना मिलते हैं, सब कुछ इस वीडियो में आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखाएंगे। आप बने रहें वीडियो पर अंत तक, आप ध्यान से वीडियो को देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। एग्जामिनर जब भी आपके कॉपी चेक करेंगे तो मात्र तीन चीज देखकर नंबर देंगे। जी हाँ, मात्र तीन चीज देखेंगे और नंबर देते चले जाएंगे। अगर आप लोग अपनी एग्जाम की कॉपी में ये तीन चीज किए रहेंगे तो आपको फुल मार्क देंगे, आपका एक भी नंबर कट नहीं करेंगे। बट आपको अपनी एग्जाम कॉपी में ये तीन चीज करना है, कट क्रॉस नहीं करना है। अगर आपका हैंडराइटिंग खराब है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करना है वन से थ्री पेज तक साफ साफ लिखने की, कुछ इस तरीके से। इस बंदे का उतना भी हैंडराइटिंग अच्छा नहीं है, बट इन्होंने साफ साफ लिखा है तो देखने में अच्छा लग रहे हैं। एग्जामिनर इनसे खुश हो जाएंगे, इनसे इंप्रेस हो जाएंगे और इनका एक भी नंबर कट नहीं करेंगे। और हाँ, आपको जो क्वेश्चन के आंसर अच्छे से आएंगे कॉपी के पहला पेज में उसी को लिखेंगे। कोशिश करेंगे सही सही साफ साफ लिखने की, because first impression is the last impression. और हाँ, बाय चांस कोई शब्द लिखते टाइम गलती हो जाए तो अगर भीड़ में गलती हुए हैं, I mean ज्यादा शब्दों के बीच में गलती हुए रहेंगे तो उसे कुछ नहीं करना है, छोड़ देना है, जैसे वैसे रहने देना है। क्योंकि एग्जामिनर के पास उतना भी टाइम नहीं होता है कि आपका एक एक वर्ड वहां पे चेक करे। लेकिन हाँ, लिखते टाइम शुरुआत में या लास्ट में कोई वर्ड गलती हो जाए तो आपको सिर्फ इस तरह से कट करना है, ना कि ज्यादा इस तरह से ओवर राइटिंग करना है। तो अगर आपको जो क्वेश्चन के आंसर कुछ भी नहीं आएंगे तो आप उसे छोड़ के आएंगे, मुझे पता है, बट आपको ऐसा नहीं करना है क्योंकि छोड़ेंगे तो कुछ भी नंबर नहीं मिलेंगे। इसलिए आपको उसी क्वेश्चन से रिलेट मिलता जुलता गलती सलती कुछ लिख देना है, या तो किसी दूसरे क्वेश्चन के आंसर या उसी क्वेश्चन के चैप्टर से जो क्वेश्चन आपको याद है उसे लिख देना है। Because examiner खुद कहता है कि बच्चे की कॉपी खाली सफेद नहीं होनी चाहिए, उसमें कुछ ना कुछ लिखी होनी चाहिए। लेकिन हाँ, आपको ध्यान रखना है कि ये काम आपको जो है ना कॉपी के वन से फाइव पेज में नहीं करना है। नंबर थ्री, अगर आप लोग कॉपी में कुछ फालतू शब्द लिख देते हैं, जैसे गाना, शायरी, इमोशनल बातें, love story, like love letter वहां पे लिख के आ जाते हैं, टीचर जी को कसम दे देते हैं, इमोशनल बातें, दुख भरी कहानी लिख के आ जाते हैं, तो ये सब लिखेंगे तो आपको एक भी नंबर नहीं मिलेंगे। कुछ बच्चे तो ये भी कह देते हैं कि सर हमें फेल करेंगे तो हम सुसाइड कर लेंगे। तो मैं उनसे कहना चाहूंगा कि एग्जामिनर के पास खुद से पावर नहीं है कि वो आपको खुद से नंबर दे सके। आप कॉपी में जो लिखेंगे, जितना लिखेंगे, अगर वो क्वेश्चन से रिलेटेड रहेंगे तो उसी का नंबर दिए जाएंगे, अन्यथा आप जो भी कॉपी में फालतू शब्द लिखेंगे उसका नंबर नहीं दिए जाएंगे।
अब कुछ बच्चे कहेंगे सर हम मजबूरी में वहाँ पे लिख के आ जाते हैं क्योंकि वहाँ पे हमने बहुत कम क्वेश्चन का आंसर देते हैं, जिसके वजह से बहुत से पेज कॉपी के खाली रह जाते हैं, तो इसलिए हम वहाँ पे दुख भरी कहानी, इमोशनल बातें ये सब लिख देते हैं ताकि एग्जामिनर हमको कुछ नंबर दे सके। तो मैं उनसे कहूँगा भाई इमोशनल बातें, दुख भरी कहानी लिखने से अच्छा है कि वो ट्रिक लगा दो ना, जिससे कि पास आप हो जाएं आराम से। हाँ, ट्रिक का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट में हमने पिन कर दिए हैं, आप जाके वो ट्रिक सीख लीजिए कि अगर एग्जाम में कुछ ना आए या एग्जाम में किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं आए तो क्या करेंगे।